हेलो असलावलेकुम वेलकम बेक टो माई चैनल कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग अच्छे ही होंगे तो यहाँ पे सुबर का छे बज़रा है और मैं हजबन को उठा दी चाई के साथ तो वो चाई भी पी लिये हैं और उसके बाद वो नहाने के लिए चले गए हैं तो यहाँ पे मैं सब जगा का पंखा बंद कर रही हूं और दर्वाजा को खोल रही हूं क्योंकि मैं सुबर उठ जाती हूं उसके बाद मैं कीचन बंद करके खाना बनाने लगती हूं तो यह लोग सोते ही रहते हैं तो जब यह लोग उठते हैं तो मैं सब जगा का दर्वाज खोलती हूँ तो बस यहां पर मैं आ गई दर्वाजा खोलने के लिए और उसके बाद फिर हजबन तयार होंगे और मुझे अभी लंच बॉक्स को लगाना है बाकी सब रेडी हो गया है तो बस अब उनको लगा देते हैं और उसके बाद यह नास्ता भी करेंगे तो चलिए चल मैं बॉक्स निकाल रही हूं और इनको मैं रात में ही धोके रख दी थी तो बस अब इनको लगाना बाकी है तो यहां पर मैं डाल निकाल रही हूं और यह जो बड़ा वाला जो गलास वाला है ना तो मैं डाल इसी में इनको देती हूं ताकि वो हीले भी ना तो डाल बाहर निकले इसलिए मैं इसमें देती हूं कि यहां पे मैं नाप तॉल रही थी कि कितना दूंकि कि इतना भी नाप तो यह आते तो गुसते है कि इतना इतना क्यूं दे दि और आज मैं डाल चावल रोटी सग्जी सब कुछ Talking बना सुबह-सुबह ही खाना पुरा बन जाता है तो सारे दिन का भी TENSION खतम हो जाता है और आज मैं बनाई थी आलू परवल्Non की सूखी सबजी तो भी मैं नि-ंकाल रही हुN टमाटर रूटर डाल के इदम टेस्टी बनी थी तो भी नि-ंकाल रही हुN और ये मैंने निकाल दिया और अब बाकी है रोटी तो एक रोटी ये लेके जाते हैं और थोड़ी सी चावल लेके जाते हैं और मैं इसमें डाल रही हूँ एक हरी मिर्च जो मैं भरके आज शेख दीती कि चलो खाने में थोड़ा सा हो जाए तो बस यहाँ पे हो गया है इनका लंच बॉक्स पूरा पैक और अब मैं इसे बैग में रख रहे हूँ तो आज एकदम पूरा प्रॉपर इनका खाना जा रहा है दाल, चावल, रोटी, सब्जी और आज मीठा कुछ नहीं है क्योंकि डब्बे थेई नहीं खाली सब तो भर गए थे इसलिए तो बस इनका बैग मैं पैक कर देती हूँ और उसके बाद इनको दे देती हूँ नास्ता, ये नास्ता करके जाएंगे तो मैं एक रोटी एक्स्ट्रा बना ली थी, तो बस यहाँ पे मैं थोड़ी सी सब्जी निकालूँगी और एक रोटी दे दूँगी इनको खाने के लिए और अभी मैं चाई भी बनाऊंगी तो यहाँ पे ये टांस्ता कर रहे हैं और मैं ले आई बैग और उसके बाद फिर मैं चली जाती हो पानी लेने के लिए और उसके बाद मैं चाई भी चढ़ा देती हूँ लगे हाथ सब काम हो जाता है तो यही जो पांच-दस मिनट का टाइम रहता है ना तो ये इदम इत्विनान से बैट के खाते हैं तो अच्छा लगता है वो हरबाहर्ट नहीं होती है तो यहाँ पे मैं चाई भी लेकर आ ग आया था माने सबी दुख उठाती है माँ बबत याद आती है माँ इसका लेही ने मिलता है या तो यहाँ पे यह तयार एक दम हो रहे हैं जंग के लिए तो यह आखिर जंग है ही कोरोना वाइरस से लड़ने के लिए बहुत बड़ी जंग है तो यह सेफटी परपस से तो करना ही पड़ता है तो यहाँ पर अभी यह तयार हो गए और जाने के लिए और यह देखिए तो पीछे हलमेट यह छोड़के जा रहे हैं और यह चले गए अभी पांच मिनट बाद ना पांच मिनट या दो मि के आगई और अब चलूंगी थोड़ा देर बैठोंगी और उसके बाद ना आधा कप चाय बनाएंगे क्योंकि सुबह की चाय मजा नहीं आता है तो फिर आधा कप चाय अभी बनाएंगे और सुकून से अकेले बैठके चाय पीएंगे थोड़ा सा मूट को फ्रेश करेंगे और फिर करेंगे वीडियो की एडिटिंग और दोन बच्चे सो रहे हैं तो उसका फैदा उठा लिया जाए तब तक मेरा वीडियो का एडिटिंग भी खतम हो जाएगा और बच्चे उड़ जाएंगे फिर नास्ता देंगे तो इसी में टाइम बीच जाएगा और खाना बन तो मैंने चीनी लिया है और चीनी में डाल दिया है पानी और इसे आदे गंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि यह जो चीनी है वो घुल जाए आराम से तो बस यहाँ पर मैंने आटा लिया है और उसमें डाल दिया है रिफाइन आप चाहें तो देसी घी भी डाल सकते हैं तो बस यह आटे में जो चाशनी है ना इस चाशनी से यह आटा को अच्छे से सान लेंगे जितनी चाशनी की जरुवत पड़ेगी उतनी चाशनी में आटा सान लेंगे तो यह बहुत इजी तरीका है बच्चों के लिए सेहरी में हलदी खाना खिला सके हलदी उन लोगों सेहरी करा सके और बहुत कम टाइम लगता है बस दूद गरम करिए और इसे दूद में डालिए और बच्चों को दे दीजे तो खाने में भी बच्चे को बहुत पसंद आएगा बहुत टेस्टी रहता है तो बच्चे बीना नखड़ा किये भी खा लेते हैं और मा को भी थोड़ा सा सुकून मिल जाता है कि बच्चे ने एक रोटी खा लिया तो सारा दिन कम से कम सरीर में ताकत बनी रहेगी तो बस इसे अ दंद जाती है आगर तब उसे घ्राइणर में पीस थाजती है अगर तब उसे घ्राइन्डर में पीशेंगे तो नहीं पीस आएगा तो गरम रहता तो आज मैं बना रही हूं तो आज तो साथ में बालू का पराठा बनाना भी सुरू कर दी तो बस यह लास्ट रोटी है वाकि सब बन गई है और यह यकीन मानिए बहुत अच्छा लगता है और बच्चों के लिए तो बहुत अच्छा है बिना आप बताए बच्चों को को एक-एक रोटी खिला सकते हैं दूद म वी तो ऐसा भी होता है कि सहरी में लेठ हो जाता है देर से आाँख खुलती हैं तो भी आप तुरंत आपने भी खा सकते हैं बड़े भी खा सकते हैं और बचे भी खा सकते etzuf assessments यह देखिये मैं तोड़ तो अभी साड़े तीन हो रहा है और हम लोग खा चुके हैं सहरी जी आभी खा ली और आज पहला दीन है ना तो कोई भी अच्छे से नहीं खाया है जीसु तो एक ब्रेड खाया है और तुम लोग नीन में उठे हुए है तो खा पी के एक दम मगन है बदमासी चल रहा है तो आप सभी को हम लोगों की तरफ सेे अरेक उधर है तो हम लोगों की तरफ से आप सभी को रंजान मुबारक खुब इबादत करिये इतनी दूआ करिए कि करोना वार्स भी कि चला जाए है तो चलिए फिर आज से भई रोजा स्टार्ट तो हम लोग रोजा रहते हैं आज है पहला रोजा बहुत जदा सबके उत्सा उमंग तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं और आई होप आप लोग को अच्छा लगाओगा और अच्छा लगाओगा तो लाइक जरू कीजेगा तो फिर मिलेंगे कर नए ब्लॉक के साथ अब तक के लिए बाबाए अल्ला अफेश सेफ रहिए घर में रहिए रोजा रहिए अबादत करिए